दोस्तों, welcome back. Basic IT infra के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अभी तक मैंने आपको आईटी इंफ्रा के बारे में एक्सप्लेन की है बहुत सारी चीजें। यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर हमारे ब्रांच ऑफिस में बहुत सारे कंप्यूटर्स होंगे, devices होंगी, यहाँ पे भी बहुत सारे सर्वर्स हैं, ठीक है, स्टोरेज है, network devices हैं। अब इन सर्वर्स को आईपी कौन प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। अगर हम स्टैटिक आईपी, ठीक है, स्टैटिक आईपी अगर हम इस सिस्टम पे देने जाए, स्टैटिक आईपी क्या होती है? स्टैटिक आईपी ये होती है दोस्तों जो मैनुअली आईपी असाइन की जाती है बाय ह्यूमन, ठीक है, बाय मेरे, अब मैं जस्ट लाइक मैं सिस्टम एडमिन हूँ इस ऑर्गेनाइजेशन का, तो मुझे मैनुअल आईपी असाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं एक आईपी इस पे असाइन करूंगा, एक आईपी इस पे असाइन करूंगा, ठीक है, एक आईपी इस पे, एक आईपी इस पे। तो ये एक बहुत लेंदी process हो जाएगा, बहुत ही लंबा process हो जाएगा। तो मैं क्या करूंगा कि अगर मैं क्या करूंगा कि इस पे, और इसको मैनेज करना एक बहुत ही टफ जॉब है कि किस आईपी पे कौन, एक एक्सेल बनानी पड़ेगी, उसका मैक एड्रेस लिखना पड़ेगा, ठीक है, एक लंबा, बहुत लंबा process हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है मेरे यहाँ थाउजेंड devices हो, तो इन चीजों को मैनेज करना बहुत ही टफ जॉब हो जाती है। तो इसलिए एक कंसेप्ट आता है DHCP, ठीक है। अब DHCP कंसेप्ट आता है, जैसे इस मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि हमारे डेटा सेंटर में बहुत सारे सर्वर्स होते हैं, फाइल सर्वर, स्टोरेज सर्वर, वैसे ही एक सर्वर होता है दोस्तों DHCP server, ठीक है। DHCP server का काम क्या होता है कि ये आईपी का मैनेजमेंट करता है, ठीक है, आईपी का मैनेजमेंट करता है और आईपी असाइन करता है। आईपी असाइन कैसे करता है? यहाँ पर जो डी है हमारा वो है डायनेमिक, ठीक है, ये जो आईपी असाइन करता है वो डायनेमिक आईपी असाइन करता है, ठीक है। इसको एक आईपी दे देगा, ठीक है, मान लीजिए इसको एक आईपी दे दिया, इसको एक आईपी दे दिया, इसको एक आईपी दे दिया, ठीक है, इसको भी एक आईपी दे दिया, ठीक है। तो ये सारी devices, network की devices को डायनेमिकली आईपी देगा और उनका आईपी मैनेजमेंट का काम करेगा विथ किसके साथ में, मैक एड्रेस के साथ में, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ चीजें और समझने वाली हैं। ये, ये जो है जनरल कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया, ये सारी ऑर्गेनाइजेशन में फॉलो होता है, ठीक है। DHCP क्यों इंट्रोड्यूस हुआ? क्योंकि आईपी को मैनेज करने के लिए, ठीक है, आईपी के मैनेजमेंट के लिए। उससे पहले क्या होता था, हम स्टैटिक आईपी देते थे सिस्टम को, बट स्टैटिक आईपी कुछ कंप्यूटर के लिए सही है, उसके बाद उसका मैनेजमेंट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब उसको प्रॉपर आप मैनेज नहीं कर सकते। इसलिए DHCP पिक्चर में आया, जो ऑटोमेटिकली ही मैनेज करता है आईपीस को, ठीक है, आईपीस सबको आईपी असाइन करता है। आईपी के साथ में और भी डिटेल्स होती हैं, ठीक है, आईपी के साथ में जैसे डीएनएस की डिटेल हो गई, गेटवे हो गया हमारा, ठीक है, और भी आप, अ, सबनेट की डिटेल्स दे सकते हो, ठीक है, वो हम आगे चल के देखेंगे।
कि हम क्या-क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं विद आईपी, ठीक है। तो ये एपिसोड हमारा, इसकी दो तीन वीडियोस बनेंगे, तो उनमें हम एक एक चीज को डिस्कस करेंगे कि DHCP के बारे में। तो दोस्तों आ, अब आपको क्लियर हो जाएगा कि DHCP होता क्या है। DHCP का फुल फॉर्म होता है दोस्तों हमारा डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल, ठीक है, इसको हम DHCP बोलते हैं। तो इस सीरीज में, बेसिक सीरीज में हम पढ़ेंगे क्या कि DHCP की क्यों हमें रिक्वायरमेंट होती है, DORA process क्या होता है, DHCP कैसे काम करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी चीजें हैं, DHCP फेल ओवर। इसके बाद हम एक क्यू एंड ए सेक्शन रखेंगे, क्वेश्चन एंड आंसर, ठीक है। आप लोग हर वीडियोस में मुझे क्वेश्चंस प्रोवाइड करिए और लास्ट वीडियो में मैं आपको सारे के सारे आंसर विद एक्सप्लेनेशन, ठीक है, आपको कैसे एक्सप्लेन करूंगा, आपके आंसर्स को मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो हम चलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन उठता है कि DHCP काम कैसे करता है, ठीक है, DHCP काम कैसे करता है और DHCP ना एक बेसिक लेवल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक सर्वर बाय किया, एक और एक किसी ने सर्वर एक ये परचेज किया, एक सर्वर क्या एक क्लाइंट मशीन परचेज की, ठीक है, ये क्लाइंट मशीन है जिसको हम वर्क स्टेशन बोलते हैं, ठीक है, ये क्लाइंट मशीन परचेज की, client machine physical machine purchase की, ठीक है। अब इस क्लाइंट मशीन के ऊपर क्या क्या होगा, ठीक है, अगर हम network के टर्म्स में बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर एक ये हमारा ईथरनेट पोर्ट होगा, ईथरनेट पोर्ट होगा, ठीक है, ईथरनेट पोर्ट होगा। ये ईथरनेट पोर्ट जो है बेसिकली किसके लिए कॉन्फ़िगर है, network के लिए, ठीक है। और आईपी क्या है, network का एक प्रोटोकॉल है, ठीक है। तो ये ईथरनेट पे क्या क्या, जब ये जब ये ईथरनेट लगता है तो इसके ऊपर एक मैक की इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। मैक क्या होता है, एक फिजिकल एड्रेस होता है, ठीक है, जो कि हर एक एक ईथरनेट का होता है, ठीक है। तो ये एक स्टोरी हो गई मैक के। मैक आप ये समझ लीजिए आपके सिस्टम का यूनिक होगा, हर एक सिस्टम का मैक एड्रेस होता है। जैसे जैसे आप मोबाइल खरीदते हो, मोबाइल में एक मोबाइल का नंबर होता है, आईएमआई नंबर होता है, ठीक है, वो एक यूनिक नंबर होता है। अगर आपका मोबाइल कभी खो जाता है तो आप आईएमआई नंबर के थ्रू उसको ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। सिम कार्ड आप कोई भी लगाते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आईएमआई नंबर एक हर मोबाइल का एक फिजिकल डिवाइस का होता है। वैसे ही यहाँ पर एक मैक एड्रेस हर एक ईथरनेट का होता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे दूसरा ईथरनेट लगा देता हूँ तो उसका दूसरा मैक एड्रेस हो जाएगा। तो ईथरनेट का हर एक ईथरनेट का एक अपना मैक एड्रेस होता है, ठीक है।
बाय डिफॉल्ट जब एक कंप्यूटर आप खरीदते हो, ठीक है, तो जैसे ही मान लीजिए ये मैंने एक मेरा लैपटॉप है, ठीक है, मैंने खरीदा, तो यहाँ पर मैं अगर इसके ऊपर आईपी असाइन करने जाता हूँ तो आईपी असाइन करने के लिए N C P A dot C P L एक कमांड होती है जो आपको क्या ओपन करती है, network का कंसोल ओपन करती है, ठीक है, network कनेक्शंस ओपन करती है। तो यहाँ पर आप कनेक्टर्स देख सकते हो, ठीक है। अगर आप इसको क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप प्रॉपर्टीज में जाओगे, ठीक है, और यहाँ पर हम अभी क्या यूज कर रहे हैं, T C P I P version 4 use कर रहे हैं, ठीक है। वर्जन 6 अभी यूज हो नहीं रहा है इंडिया में, तो हम यहाँ पर वर्जन 4 यूज कर रहे हैं। वर्जन 4 की प्रॉपर्टीज आप ओपन करोगे तो बाय डिफॉल्ट जब आप कोई भी नई मशीन खरीदते हो, बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग्स होती है, बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग होती है, obtain an IP address automatically, obtain DNS server address automatically, ये सेटिंग्स कॉन्फ़िगर होती है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो ये याद रखना कि मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे काम करता है, ठीक है, आईपी कैसे मिलती है वो जरूरी समझना है, क्योंकि ट्रबल शूटिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है, ठीक है। तो ये सेटिंग्स बाय डिफॉल्ट कॉन्फ़िगर होके आती है हर एक डिवाइस में, ठीक है। जैसे ही आप ये सर्वर लाए, जैसे ही आप इसने इस सर्वर को network में पुट किया, network में जैसे ही आप ये R J forty five connector, R J forty five connector को जैसे ही आपने यहाँ पे लगाया, कहाँ पे लगाया, इसके इथरनेट पोर्ट में, ठीक है, इसके इथरनेट पोर्ट में, इथरनेट पोर्ट ये होता है, इस टाइप का इथरनेट पोर्ट होता है हमारा जो मार्केट में मिलता है। आपने जैसे ही इसको यहाँ पर प्लग इन किया, ठीक है, जैसे ही आपने इसको यहाँ पर प्लग इन किया तो ये क्या करेगा, हर एक कंप्यूटर, ये जैसे ही आपने प्लग इन कर दिया तो यहाँ पर ये लाइट जलने लगेगी, ठीक है, ये लाइट दिख रही होगी आपको, ये लाइट, ये लाइट जलने लगेगी, ठीक है, ये लाइट जलने लगेगी, ठीक है। इस लाइट का जलने का मतलब ये है कि ये जो केबल है आपकी, ये जो केबल है ये आपकी, ये पीछे स्विच से कनेक्ट है, ठीक है, ये केबल स्विच से कनेक्ट है, ठीक है। जैसे, जैसे हम घर में आ, कोई बल्ब जलाते हैं तो आपका बल्ब तब जलेगा, ठीक है, बल्ब या ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट, ठीक है, ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट हम जलाते हैं तो ये जो आपका वायर आता है ट्यूबलाइट से जो कनेक्ट है, अगर वो पीछे पावर सप्लाई से कनेक्ट होगा तभी वो जलेगा। तो यहाँ पर ये जो केबल है, ये केबल हमारे किससे कनेक्ट होनी चाहिए, स्विच से, ठीक है, स्विच से कनेक्ट होनी चाहिए और यहाँ पर ये होनी चाहिए, ठीक है। जैसा कि मैं अपने इसमें भी समझा चुका हूँ आपको, अगर, अ, मैं ये वाला खोलता हूँ। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये हमारा कोई भी डिवाइस है वो किससे कनेक्ट होता है, स्विच से। और ये जो स्विच है हमारा किससे कनेक्ट, हमारा स्विच जो ना इसके ऊपर पावर सप्लाई लगी होती है, ठीक है, पावर सप्लाई अडॉप्टर होता है, जैसे मोबाइल को चार्ज करते हैं ये कंटिन्यूअसली लगा रहता है ताकि इसमें पावर आती रहे, ठीक है। तो ये चीज होती है हमारे पास। अब जैसे ही आप इसमें R J forty five connector लगाओगे, ठीक है, जैसे ही आप इसमें R J forty five connector लगाओगे इसके अंदर, ठीक है, क्या होगा, एक हर कंप्यूटर के अंदर एक DHCP सर्विस होती है। DHCP service, sorry, DHCP client एक सर्विस होती है, ठीक है, हर कंप्यूटर के ऊपर। जैसे मेरा ये लैपटॉप है, अगर मैं इसको सर्विसेज डॉट एम एस सी खोलता हूँ, ठीक है, सर्विसेज डॉट एम एस सी खोलता हूँ, तो यहाँ पर DHCP, ठीक है, ये क्लाइंट सर्विस है जो ऑटोमेटिकली सेट होती है, स्टार्टअप टाइप ऑटोमेटिक, ठीक है। ये, ये सर्विस DHCP क्लाइंट, अगर आप इसको पढ़ोगे, ठीक है, यहाँ पर इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ोगे, registered, registers and update IP address, address and DNS records for this computer, ठीक है। तो इस सर्विस का काम क्या होता है, आप इसको पढ़ सकते हो पूरा। तो इस सर्विस का काम क्या होता है कि ये सर्विस जैसे ही आपने इसमें प्लग इन किया केबल को, ठीक है, प्लग इन किया कौन सी R J forty five connector को, ठीक है, ईथरनेट केबल को, ईथरनेट केबल भी बोलते हैं इसको, ईथरनेट केबल भी बोलते हैं। जैसे ही आपने ईथरनेट केबल को प्लग इन किया, ठीक है, वैसे ही क्या होगा, ये सर्विस स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, इस ये सर्विस स्टार्ट हो जाएगी और ये क्या करेगी, पैकेट को ब्रॉडकास्ट करेगी, ठीक है, पैकेट को ब्रॉडकास्ट करेगी, ठीक है। इतना, इतना कंसेप्ट आपको समझ में आ गया। अब इंटरव्यू में जनरली क्या पूछा जाता है क्वेश्चन कि एक कंप्यूटर आपका, ये वाला कंप्यूटर आपका आईपी नहीं उठा रहा है, तो क्या आप क्या ट्रबल शूटिंग करोगे। तो सबसे पहले आपका काम क्या होगा, सबसे पहले फिजिकल केबल की कनेक्टिविटी देखनी है कि फिजिकल केबल कनेक्ट है या नहीं है। दूसरी कनेक्टिविटी, दूसरी चीज आपको देखनी है कि DHCP की सर्विस रनिंग है या नहीं है। और तीसरी चीज आपको क्या देखनी है कि ये जो ऑब्टेन एन आईपी ऑटोमेटिकली है या नहीं है। ये तीन चीजें देखनी जरूरी हैं क्लाइंट मशीन पे कि अगर ये तीनों चीजें की सेटिंग्स प्रॉपर हैं तभी ये DHCP को आगे रिक्वेस्ट भेज सकता है, ठीक है। अब चौथी चीज क्या हो गई, अगर ये इस क्वेश्चन का आंसर देना है तो चौथी चीज है कि आपको कनेक्टिविटी देखनी है इस क्लाइंट मशीन से DHCP server तक ये पिंग कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, ठीक है।
अब चलते हैं अपने थ्योरी की तरफ। तो ये सबसे पहले क्या करेगा, ब्रॉडकास्ट करेगा, ठीक है, ब्रॉडकास्ट करेगा। अब ब्रॉडकास्ट, जब ये ब्रॉडकास्ट करेगा, ठीक है, ब्रॉडकास्ट करेगा तो इसका जो एक प्रोसेस होता है उसको हम पहले समझ लेते हैं कि यहाँ पर ये हमारी क्लाइंट मशीन है, इससे हमने आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर को जोड़ रखा है। जैसे ही प्लग इन किया, ठीक है, जैसे ही प्लग इन किया, ठीक है, तो यहाँ से एक प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है जिसको हम बोलते हैं DORA process. ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि DORA process क्या होता है, इसको हम बहुत ही अच्छे से समझेंगे। यहाँ पर DORA process होता है डी फॉर डिस्कवर, ठीक है, डिस्कवर। अब जैसे ही आपने केबल प्लग इन की तो DORA process इनिशिएट हो जाता है, ठीक है, DORA process इनिशिएट हो जाता है और network की कनेक्टिविटी प्रॉपर है क्लाइंट और DHCP server की। DHCP server हमारा यहाँ पर रखा हुआ है। DHCP server पे हमारे पोर्ट नंबर 67 है, DHCP server का पोर्ट नंबर 67 होता है। क्लाइंट जो सर्विस होती है, क्लाइंट मशीन की जो सर्विस होती है DHCP, उसका पोर्ट नंबर 68 होना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे, तो यहाँ पर हमें पोर्ट नंबर भी ओपन होने चाहिए फायरवॉल पे, 67 एंड 68 पोर्ट ओपन होने चाहिए, ठीक है। तो अब आते हैं अपने थ्योरी पे फिर से। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि ये केबल यहाँ पर प्लिंग लगाई, तो ये जो हमारा जो सर्वर है DHCP क्लाइंट को यूज करेगा, क्लाइंट सर्विस को यूज करेगा और एक पैकेट ब्रॉडकास्ट कर देगा। ब्रॉडकास्ट का मतलब होता है जैसे रेडियो होता है, रेडियो क्या करता है हमारा ब्रॉडकास्ट करता है, जिसको सुनना हो सुने, जिसको नहीं सुनना है ना सुने, ठीक है। और यूनिकास्ट क्या होता है कि जैसे मैंने आपको फोन किया, ठीक है, मैंने आपको फोन किया पर दूसरे को नहीं पता ना मैंने आपको फोन किया, तो यूनिकास्ट है, मतलब one to one communication. Broadcast का मतलब होता है वन टू मैनी, ठीक है। अब ऐसे समझिए, और ये जो अभी क्या है, इस सर्वर के पास हमारा इनिशियल आईपी है 000 और ब्रॉडकास्ट का जो कोई भी आईपी होता है वो होता है 255, मतलब 255, 255, 255, ये ब्रॉडकास्ट आईपी होता है, ठीक है, ये ब्रॉडकास्ट आईपी होता है। और यहाँ पर ये जो पहला पैकेट इनिशियल पैकेट है उसके ऊपर क्या है, ये अपना मैक एड्रेस मेंशन करेगा, क्लाइंट मशीन अपना मैक एड्रेस मेंशन करेगी और इसको क्या करेगी, ये ब्रॉडकास्ट करेगी, ठीक है, ब्रॉडकास्ट करेगी। जैसे ही ब्रॉडकास्ट और साथ में इस मैसेज के साथ में ये आ, जो है पोर्ट नंबर भी मैप होता है 68, ठीक है। जैसे ही ये पोर्ट नंबर 68 मैप होता है तो यहाँ पर तो बहुत सारे सर्वर हैं, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे सर्वर है क्योंकि डेटा सेंटर में रिक्वेस्ट जा रही है तो डेटा सेंटर में और सर्वर है, बट सारे सर्वर इसको डिनाई कर देंगे क्योंकि इस रिक्वेस्ट के साथ में पोर्ट नंबर 68 ऐड है। तो कौन एक्सेप्ट करेगा, DHCP server एक्सेप्ट करेगा क्योंकि 67 पोर्ट जिसके पास होगा वही ये रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर सकता है। तो अब यहाँ पर जो भी फायरवॉल होगी, ठीक है, उस फायरवॉल पर हमें 67 वाली पोर्ट और 68 पोर्ट ओपन होने चाहिए, ठीक है। तो ये क्या होगी, ये रिक्वेस्ट इसके पास जाएगी और ये रिक्वेस्ट को ये एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है, ये रिक्वेस्ट को ये एक्सेप्ट कर लेगा। तो ये हमारा क्या हो गया, डिस्कवर, ठीक है, मतलब क्लाइंट मशीन ने डिस्कवर कर लिया DHCP server को, ठीक है। डिस्कवर इसको इसलिए बोलते हैं।
तो
बात आती है ऑफर की, ठीक है। अब ऐसे समझिए, मैं इसको DORA process अगर मैं यहाँ पे लिखूं D O R A, O for offer, ठीक है। यहाँ पर मैं एक आपको एक और चीज बताता हूँ, जस्ट लाइक आपको एक लोन चाहिए तो आप सबसे पहले क्या करते हो, डिस्कवर करते हो कि मुझे किस बैंक से लोन लेना है, ठीक है। जस्ट सपोज आपको लगा कि हाँ एसबीआई से लोन लेना अच्छा है क्योंकि एसबीआई क्या है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उससे लोन लेना अच्छा है। तो आपने पहले क्या किया, डिस्कवर किया, ठीक है। आपके, आप एसबीआई के पास पहुँच गए। अब आप एसबीआई के पास पहुँचे, एसबीआई ने आपको जो है आपका देखा कि आप भाई आप कहाँ से पैसे कमाते हो, क्या करते हो, कैसे है, क्या है, मतलब आपका फाइनेंशियल स्टेटस देखा। उसके बाद एसबीआई ने एक ऑफर दिया आपको, भैया हम इतना लोन दे सकते हैं, ठीक है। मान लो आपको ऑफर दिया कि हम भैया पंद्रह लाख का लोन दे सकते हैं, ठीक है। अब आपके ऊपर है कि वो लोन को आप एक्सेप्ट करते हो या नहीं करते हो, ठीक है। आपने क्या किया भैया, आपने रिक्वेस्ट डाली कि हाँ भाई मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ये पंद्रह लाख का लोन एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, आपने रिक्वेस्ट डाली कि भैया मैं पंद्रह लाख का लोन एक्सेप्ट कर रहा हूँ, तो इन्होंने क्या किया, इसको एक्नॉलेज कर दिया, ठीक है, एक्नॉलेज कर दिया कि हाँ पंद्रह लाख लोन आपको मिल गया, ठीक है। तो सेम प्रोसेस यहाँ पर भी होता है। तो पहला प्रोसेस जैसा मैंने बताया पहले इससे पीपीडी में कि जो है पहले इसने डिस्कवर किया। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ऑफर करेगा कि भैया ये है मेरे पास IP address की डिटेल्स, अब अगर तुम इनको एक्सेप्ट करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो, ठीक है। तो ये क्या करेगा, क्लाइंट मशीन इस पैकेट को यहाँ से यहाँ भेजेगा DHCP server इसके पास। अब ये इसके पास इस, इस इसने तो एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ भाई ये मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ या रिजेक्ट कर रहा हूँ, ये इसके ऊपर है, ठीक है। जनरली एक्सेप्टेंस होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक्सेप्ट कर लेगा और ये भेज देगा इसको एक पैकेट कि भैया मैंने एक्सेप्ट कर लिया तुम्हारी रिक्वेस्ट, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि भैया मैं तुम्हें मैं तुम्हें एक्नॉलेज कर दे रहा हूँ। एक्नॉलेज में क्या होगा कि हाँ ये वाला जो है आईपी जो तुम्हें दिया है वो तुम्हारे मैक के साथ बाइंड कर दिया है मैंने अपने सर्वर पे, ठीक है, ये आईपी तुम्हारे पास है, ये है एक्नॉलेजमेंट। तो अगर हम इसको सिंपल टर्म्स में समझें, जैसा मैंने बैंक वाला आपको एग्जांपल दिया है, तो यहाँ पर भी आप समझ सकते हो कि यहाँ पर सिंपल टर्म्स में मैंने समझाया है कि क्लाइंट पहले क्या करेगा, डिस्कवर करेगा कि भैया DHCP server कौन सा है, पोर्ट नंबर 67 एंड 68 को यूज करके जो मैंने आपको बताया है, ठीक है।
अब उसके बाद सर्वर क्या कहेगा, sure I have X Y Z IP for you, you will accept it. तो क्लाइंट बोलेगा yes, kindly issue X Y Z IP me and send remaining configurations. ठीक है, server okay X Y Z assign to you. ठीक है, तो ये सारा process होता है DHCP DORA process में। तो होपफुली DORA process आपको अच्छे से आ गया होगा और ये इंटरव्यू में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है DORA process के बारे में। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि DHCP कैसे इंस्टॉल करते हैं, जो कि मैंने पीपीटी में दिखाया आपको कि बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा अपकमिंग वीडियोस में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.